हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Hope you all are fine and enjoying my videos. आज बच्चों हम लोग जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वह Matter in our surroundings का नेक्स्ट टॉपिक है, मेल्टिंग पॉइंट। तो बच्चों मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? इसके पहले हमने मैटर की स्टेजेस के बारे में अध्ययन किया था। तो मैटर के कितनी स्टेजेस होती हैं? मैटर की थ्री स्टेजेस होती हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो बच्चों यह जो सॉलिड स्टेट होती है जिसे ठोस अवस्था कहा जाता है, जब इस अवस्था को हम हीट करते हैं तो यह अपने स्टेट को चेंज करने लगती है। यानी कि सॉलिड जो स्टेट होती है वो हीट करने पर लिक्विड स्टेट में चेंज होने लगती है। तो बच्चों यह जो प्रोसेस होती है, जिस टेम्परेचर पर सॉलिड लिक्विड में चेंज होने लगता है उसे हम मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। यह वह तापमान होता है या वह पॉइंट होता है जिस पर कि जो ठोस अवस्था होती है वह द्रव अवस्था में परिवर्तित होने लगती है। अब हम यह जानेंगे कि यह मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वह सॉलिड से लिक्विड बनने की जो यह प्रोसेस होती है इसका रीज़न क्या होता है। तो बच्चों इसके पहले हम पढ़ चुके हैं कि जो सॉलिड स्टेट होती है उसमें जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जिसे हम आकर्षण बल भी कहते हैं। तो जब हम सॉलिड पार्टिकल्स को हीट देते हैं तो एक स्टेज ऐसी आ जाती है जब ये जो पार्टिकल्स होते हैं वह अपने स्टेट को चेंज करने लगते हैं और लिक्विड स्टेट में परिवर्तित होने लगते हैं। जैसे कि आप अपने घर में एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो कि जब हम आइस क्यूब्स को लेते हैं और उसको अगर हम किसी बर्तन में रखकर हीट करें तो वो लिक्विड स्टेट में या फिर नेचुरल भी वो अपने स्टेज को चेंज करके पिघलने लगती है। तो जो पॉइंट, जो टेम्परेचर ऐसा होता है जिसमें कि सॉलिड स्टेट लिक्विड स्टेट में चेंज होने लगती है उसे हम मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। तो बच्चों आप यह सोच रहे होंगे कि यह जो प्रोसेस है वो किस तरह से होती है। तो जब हम सॉलिड स्टेट के पार्टिकल्स को हीट देते हैं तो जो इसके पार्टिकल्स होते हैं उनकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है वह क्या होती है, इंक्रीज करने लगती है। तो हीट करने के बाद on heating kinetic energy increases, जिसके कारण क्या होता है कि जो ये पार्टिकल्स होते हैं वह इधर उधर भागने लगते हैं और उनका मूवमेंट इतना ज़्यादा होने लगता है कि वह अपने स्टेट को, जो उनकी ओरिजिनल स्टेट होती है उसको छोड़कर वह दूसरे स्टेट में बदलने लगते हैं। तो यही इसका रीज़न है कि जो सॉलिड स्टेट है वह लिक्विड स्टेट में परिवर्तित होने लगती है। तो बच्चों, मेल्टिंग पॉइंट की डेफिनेशन क्या हुई इसे अब हम समझ लेते हैं। Melting point is that point at which solid starts melt or melting. तो मेल्टिंग पॉइंट वह पॉइंट होता है जिसमें कि जो ठोस अवस्था होती है वह लिक्विड अवस्था में चेंज होने लगती है। अब हम यह जानते हैं कि जो टेम्परेचर होता है उसको हम डिग्री सेल्सियस या फिर केल्विन में मेजर करते हैं। तो बच्चों, टेम्परेचर की जो एस आई यूनिट होती है वह या तो डिग्री सेल्सियस होती है या फिर केल्विन होती है। तो बच्चों, अब यह जो डिग्री सेल्सियस होता है, जो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है वह दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छह केल्विन के इक्वल होता है। तो अगर हमको कोई भी टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में दिया है और उसको हमें केल्विन में कन्वर्ट करना है तो हमें उसके लिए दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छह उसमें ऐड करना होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को केल्विन में चेंज करना है तो इसके लिए हमें दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छह में दस को ऐड करना पड़ेगा। तो जो आंसर आएगा वह हमारा किस में आएगा, वह हमारा केल्विन में आ जाएगा। इसी तरह से अगर आपको केल्विन को सेल्सियस में चेंज करना है तो हमें दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छह या फिर दो सौ तिहत्तर से आप इसको माइनस कर सकते हो। जैसे कि सपोज करो मैंने लिया है यहाँ पर टू ज़ीरो फाइव केल्विन और मुझे इसको चेंज करना है डिग्री सेल्सियस में, तो मैं इसमें क्या करती हूँ, two seventy three point one six में इसको मैं माइनस कर देती हूँ, तो जो आंसर आएगा, क्या आंसर आएगा आप लोग निकाल के देखिएगा इस आंसर को, तो वो आप इसको आप डिग्री सेल्सियस में निकाल सकते हो। बच्चों ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई होगी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये जो क्वेश्चन है ये बार बार अराइज किया जाता है एग्जाम में, इसलिए अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया कीजिए, जो भी देख रहे हैं प्लीज़ स्टूडेंट्स कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा है। बच्चों एक अब एक इम्पॉर्टेंट टर्म है इस चैप्टर में, वो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसे हम क्या कहते हैं, वातावरणीय, हिंदी के स्टूडेंट्स भी समझ सकते हैं, जिसे हम कहते हैं वातावरणीय दबाव। तो बच्चों ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है यह क्या होता है, इसी प्रेशर पर जो सॉलिड स्टेट है, हमने पिछले अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि जो सॉलिड स्टेट है वह लिक्विड स्टेट में चेंज होती है इसी एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर। तो जैसा कि हम जानते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में जो एयर होती है मेनली कौन सी होती है, नाइट्रोजन होती है, ऑक्सीजन होती है और कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जिसे सी ओ टू से डिनोट किया जाता है। सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन की प्रतिशतता होती है, परसेंटेज होती है, उसके बाद ऑक्सीजन और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशतता होती है, जो कि आप आगे के लेसन्स में पढ़ेंगे। तो जो ये है सारी जो ये गैसें होती हैं जो एटमॉस्फेयर में होती हैं, ये क्या करती हैं कि जो एटमॉस्फेयर जो कि अर्थ की जो लेयर होती है इसके ऊपर ये फोर्स लगाती है, जो इसका ये एरिया है उस पर ये फोर्स लगाती है इसके जो अर्थ की जो सरफेस है उसके अगेंस्ट में। तो बच्चों हम कह सकते हैं कि जो प्रेशर होता है या जो वातावरणीय दबाव या एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वह क्या होता है, इसे हम पी से डिनोट कर सकते हैं, वह होता है जो कि हम जो कि यह जो एयर है ये फोर्स लगा रही है इसके अर्थ के एरिया पे, तो इसे हम इस फॉर्मूले से भी डिनोट कर सकते हैं। और जो प्रेशर का जो यूनिट होता है वह मेन होता है पास्कल।
इसे पास्कल से डिनोट किया जाता है। तो बच्चों, मुझे लगता है आपने यह समझ लिया अच्छे से कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर कैसा होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिए और इसको सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिए। Thank you.